हेलो दोस्तो स्वागत है आपका आपके अपने चैनल उप्चार नुसके में हम उप्चार नुसके चैनल में रोजाना एक लिटेस्ट वीडियो अपडेट करते हैं अगर आप हमसे जुड़ना चाहते हैं तो आप उप्चार नुसके चैनल को सब्सक्राइब कर लें और साथ ही बेल आइकन को क्लिक करें जिससे आपको हमारे द्वारा अपलोड की गई वीडियो सबसे पहले देखने को मिलें मंगलवार कामदा एकादसी इन साथ उपायों में से कर लें कोई भी एक उपाय चैत्र महिने सुकल पक्ष के एकादसी को कामदा एकादसी कहा जाता है कामदा एकादसी को भगवान श्री विश्नों का बड़ा और महत्वपून व्रत बताया गया है साल 2018 में यह वरत 27 मार्श यानिकी मंगलवार को है योतिशास्त्र अनुसार ऐसा माना जाता है कि यदि कामदा एकादसी पर कुछ विशेश उपाय किये जाएं तो आप हर मुसीबत का सामना कर सकते हैं तो चलिए जानते हैं कामदा एकादसी के वरत, पूजन और इन साथ उपायों के बारे में सबसे पहले बात करते हैं कामदा एकादसी वरत, महत्व और विधी के बारे में ग्रंथों के अनुसार कामदा एकादसी का वरत करने से सभी प्रकार के पापों से मुक्ते मिलती है एकादसी का यह वरत सभी कस्टों का निवारन करने वाला और मनुवांचित फल देने वाला है जिस कारण इसे कामना पूरी करने वाली कामदा भी कहा जाता है कामदा एकादसी वरत की कथा और महत्व भगवान श्री कृष्ण ने धर्मराज दिस्टर को बताया था और इससे पहले वसिष्ट मुनी ने राजा दिलीप को इस वरत का महत्व बताया था कामदा एकादसी वृत के दिन सबसे पहले सुभा इसनान करके वृत का संकल्प लेना चाहिए, इसके बाद भगवान शे विश्नु की पूजा करनी चाहिए। पूजा में भगवान विश्नु को फूल, फल, तिल, दूद, पंचामरित आदी चीजें अरपित करनी चाहिए। अरपित करने से सभी प्रकार की परिशानियां दूर होती हैं। भगवान विश्नु को पीले फल जैसे केले आदी का भूग लगाना चाहिए और पूजा के बाद उसे प्रसाद के रूप में वित्रण करना चाहिए। तुलसी की माला अरपित करें। ऐसी माननेता है कि कामदा एकादसी के दिन भगवान विश्नु जी को तुलसी की माला अरपित करनी चाहिए। तुलसी की माला विश्णु जी को काफी प्रे है इससे भी काफी प्रसंद होते हैं और भक्तों के दुखों का नाश करते हैं पीले रंगे मेवा मिस्ठान चड़ाएं कामदा एकादसी के दिन पीले रंग के मेवा मिस्ठान भगवान विष्णु जी को अर्पित करने चाहिए इससे भगवान विष्णु की असीन कृपा प्राप्त होती हैं और जीवन में आने वाली सभी प्रकार की कर्टनायां भी दूर होती हैं पूजा में कमल का फूल अर्पित करें शास्त्रों के अनुसार एकादसी के दिन भगवान विष्णु जी को कमल का फूल अर्पित करना चाहिए कमल के फूल के अलावा आप पीले रंग का फूल भी पूजा में इस्तिमाल कर सकते हैं ऐसा करने से भगवान का आशिरवाद अपने भक्त पर हमेशा ही बना रहता है दोस्तों अगर आपको हमारे द्वारा दी गई ये सभी जानकारियां पसंद आई हों तो आप उपचार्ण उसके चैनल को सब्सक्राइब लाइक और शेयर करना ना भूलें